नमस्कार आप देखनें नेशन 24 न्यूज और मैं हूं मनतशा आपके साथ तौप वक्त बुलेटिन का शुरुआत करते हैं अल्मोडा से प्रदेश में पुशकर सिंग धामी को दोबारा मुख्य मंतरी का ताज मिलने पर अल्मोडा भाजपा कारे करताओं ने अल्मोडा गांधी पार्क में भाजपाईयों में खुशी जताई और पटाखे जला कर जश्न मनाया उन्होंने प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी का अभार जताया साथ ही उन्होंने कहा कि जिस प्रकार धामी जी ने 6 महीने काम किया अब पूरे पांच वर्षों में प्रदेश का चौह मुकी विखास होगा बललबगड में विलावटी और नकली घी का धंदा जोरो पर है दुकानदार शुद और असली देशी घी को दुकान पर लिख कर लोगों को असली घी देने का दावा करते हैं लगातार मिल रही शिकायतों के चलते बललबगड के अमबेट कर चौक के पास थित गोपाल जी और रमेशा डेरी पर मुख्य मंतरी उडन दस्ते की टीम ने चापे मारी की कई घंटे तक उडन दस्ते के अधिकारी यहाँ पर बन रहे घी की जाच करते रहे और बाद में उन्होंने मौके पर जी एस्टे विबाग तथा दमकल विबाग के अधिकारियों को भी बुला लिया फिलाल अधिकारियों ने दुकान पर मौजूदगी की सैंपलिंग कर ली है और अब सैंपलों को जाच के लिए प्रयोकशाला में भेजा जाएगा दिखाई देरा नजारा बल्लबगड के अंबेट कर चौक के पास रमेशा की दुकान का है जहां पर आज मुखे मंत्री उड़न तशकरी टीम चापा मानने पहुची थी हुचा दो कि हमें मेरे पास सेंपलां के प्रफ से कोंटक्त गया घया था और इपके पास कोई प्र भुप सुचना थी कि यहां पर दिलावति भी बनाए जा रहा है तो उसका डिरिक्शन करने के लिए और उसकी सैंपली करने के-रहाँ आप्य है हरिदवार के रोशनबाद कलेक्टरेट मिस जिला पंचायत के पूर वद्धक्ष राओ आफाग अली ने पंचायत चुनाओ के विभिन मुद्दो को लेकर एक ग्यापन जिला निर्वाचन अधिकारी विनाय शंकर पांडे को सौपा है आफाग अली ने बताया कि ग्यापन के माध्यम से पंचायत चुनाओ के विभिन मुद्दो को लेकर ग्यापन सौपा गया है उन्होंने बताया कि जिला पंचायत चेतर के परिसीमन और आरक्षन के अरावा जनवरी 2022 के शेतर में जो नई वोटर बने हैं या जिन वोटरों की मृत्यू हो चुकी है उनका सत्यापन घर घर जाकर कराया जाए उन्होंने कहा कि विधान सबा चुनाव में हजारों वोटरों के नाम लिस्ट से गायब थे वे नाम क्यों गायब थे इसकी जाच की जानी चाहिए जिससे भविशे में उन पर जवाब दे ही तै कर सक्त कारवाई की जा सके क्योंकि लालच वा राजनीतिक दबाव में मतदाताओं को उनके अधिकारों से वंचित रखा जाता है उन्होंने बताए कि ग्यापन के माध्यम से 28 मार्च से 20 अपरेल तक कक्षा 10 वी से 12 वी की बोट की परिक्षाएं हैं इस बीच कोई चुनावी गतिविदियां ना की जाएं साथ ही उन्होंने बताए कि ग्यापन के माध्यम से ये भी मांग की गई है कि पंचाय चुनाव दो चड़नों में असान तरीकों से कराए जाने चाहिए हरिद्वार कोतवाली शेतर स्थित बैरागी क्यांप बस्ती में आग लगने से अफरात अफरी मज गई जुग्य जोपडियों में लगी आग देखते ही देखते पूरे इलाके में फैल गई सूचना मिलते ही फाइब रिगट की टीम मौके पर पहुची और छे गारियों की मदद से घंटों की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया जब तक आग पर काबू पाया गया तब तक कई जुग्य जोपडियां जल कर खाक हो गई स्थिति को देखते हुए पुलिस प्रशासन और जिला प्रशासन के अधिकारी भी मौके पर पहुचे हरिद्वार के सीएफो नरेंदर सिंग्कोर ने बताया कि गैस सिलेंडर में आग लगने के कारण पूरी बस्ती में आग पहली है वक्त रहते हुए आग पर काबू पालिया गया है जबलपूर के S.P.R. कॉलोनी काटंगा में आयकर विभाग का छापा पड़ा शक्कर कारोबारी के घर पर टीम ने दविजदी गोरकपूर के पास भी आयकर विभाग ने कारवाई की दूसरे के नाम पर दोनों व्यपारी शक्कर का व्यपार कर रहे थे बरत चिनानी और सुरेश हतवानी के घर का रियाले में चापा मारा गया कई दस्तावेजों कोद आयकर विभाग के टीम ने जब्त किया जांच के बाद करोडों के बेनामी कारोबार का खुलासा हो सकता है आयकर विभाग की नर्सिंगपूर जबलपूर में एक साथ कारवाई जारी है फिल्हाल के लिए इतना ही देशबर की तमाम छोड़ी बड़ी खबरों के लिए देखते रहें सिर्फ नेशन 24 न्यूज नमस्कार